Neckband market में तहलका मच चुका है CMF neckband pro आने के बाद से। यहाँ पे लोग कंफ्यूज हो गए कि यार यहाँ पे realme ले या फिर OnePlus ले। आज आपकी सारी कंफ्यूजन मैं दूर करने वाला हूँ इस कंपैरिजन के साथ। तो सबसे पहले मेरे पास है Realme Buds Wireless 3, CMF Neckband Pro और OnePlus का Bullet Z2 ANC। तो सबसे पहले शुरू करते हैं ब्लूटूथ वर्जन से। Realme और CMF में आपको मिल जाता है ब्लूटूथ 5.3 गूगल फास्ट पेयरिंग के साथ, लेकिन वहीं पे OnePlus में ब्लूटूथ 5.2 मिलता है गूगल फास्ट पेयरिंग के साथ। और आईपी रेटिंग के मामले में तीनों में ही आपको IP55 की रेटिंग मिल जाती है, तो तीनों ही नेकबैंड यहाँ पे वाटर और डस्ट प्रूफ निकल के आते हैं। और एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन के मामले में CMF neckband Pro winner निकल के आता है, क्योंकि यहाँ पे 50 डेसिबल्स का एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन दिया गया है CMF neckband Pro में। वहीं पे Realme में दिया गया है 30 डेसिबल्स और OnePlus में 45 डेसिबल्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं CMF क्लियरली विनर निकल के आता है। और वहीं पे Realme और CMF में आपको डुअल पेयरिंग मिल जाता है, जहां पे आप दो स्मार्टफोन्स एक ही टाइम पे कनेक्ट करके रख सकते हैं Realme और CMF में। लेकिन वहीं पे OnePlus में आपको मिलता है डुअल स्विच, जहां पे आप दो स्मार्टफोन एक टाइम पे कनेक्ट करके नहीं रख सकते हैं, आपको बटन क्लिक करके दोनों डिवाइसेस के बीच में स्विच करना पड़ेगा। और इन तीनों में ही आपको एप्लीकेशन सपोर्ट मिल जाता है, तीनों के ही एप्लीकेशंस बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, तीनों में ही आपको यहाँ पे मैग्नेटिक ऑन एंड ऑफ देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप मैग्नेट्स अलग करोगे यहाँ पे जो है कनेक्ट हो जाएगा आपका नेकबैंड, और जैसे ही मैग्नेट चिपका दोगे आपका नेकबैंड ऑफ हो जाएगा। ये चीज तीनों ही नेकबैंड्स में दिया गया है, बहुत ही अच्छी बात है। तीनों में ही आपको यहाँ पे जो है काफी अच्छा फीचर मिल जाता है। लेकिन अगर आप एक गेमर है तो यहाँ पे Realme का नेकबैंड सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे आपको सबसे कम लेटेंसी मिलता है जो कि है 45 मिली सेकेंड्स, और वहीं पे OnePlus में आपको मिलता है 94 मिली सेकेंड्स। लेकिन सबसे बेकार गेमिंग परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे CMF के neckband pro में मिलेगा, जो कि यहाँ पे 120 मिली सेकेंड्स। तो अगर आपको गेमिंग करना है Realme के साथ जाइए, लेकिन अगर आप सोच रहे थे कि भाई यहाँ पे CMF का जो नेकबैंड है वो गेमिंग के लिए अच्छा है या नहीं, तो CMF का नेकबैंड बिल्कुल भी अच्छा नहीं है गेमिंग के लिए। साथ ही मैं बैटरी बैकअप की बात करूं तो यहाँ पे Realme जो है बेस्ट निकल के आता है, क्योंकि इसमें आपको सबसे ज्यादा बैटरी कैपेसिटी दी गई है 250 mAh। वहीं पे CMF और OnePlus में आपको 220 mAh battery दिया गया है। ओवरऑल यहाँ पे सबसे बेस्ट बैटरी बैकअप निकल के आता है Realme के बड्स वायरलेस 3 में। लेकिन वहीं पे चार्जिंग की बात करूं तो तीनों में ही आपको फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। Realme में 10 मिनट चार्ज करने पे 25 घंटे का बैटरी बैकअप, CMF में 10 मिनट चार्ज करने पे 18 घंटे का बैटरी बैकअप, वहीं पे OnePlus में 10 मिनट चार्ज करने पे 20 घंटे का बैटरी बैकअप। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है Realme जीत जाता है, क्योंकि यहाँ पे सबसे फास्ट चार्जिंग और सबसे बेस्ट चार्जिंग Realme में ही मिलता है। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज की बात करते हैं जो कि यहाँ पे साउंड क्वालिटी। यहाँ पे CMF और Realme में आपको मिलता है 13.6 mm के ड्राइवर्स, वहीं पे OnePlus में आपको दिया गया है 12.4 mm के ड्राइवर्स। लेकिन रियल लाइफ कंपैरिजन की बात करूं तो यहाँ पे तीनों ही काफी अच्छा टक्कर देते हैं एक दूसरे को, लेकिन यहाँ पे जो है सबसे कड़ी टक्कर होती है यहाँ पे Realme और CMF के बीच में, क्योंकि यहाँ पे ये दोनों जो नेक बैंड्स है बहुत ही अच्छे साउंड क्वालिटी के साथ आते हैं। realme आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी देने की कोशिश करता है, साथ ही में यहाँ पे जो है बेस को हल्का सा बूस्ट किया गया है, लेकिन वहीं पे CMF का जो neckband pro है इसमें आपको भर भर के बेस दिया गया है। लेकिन हाँ, अगर आप CMF का जो एप्लीकेशन है नथिंग एक्स एप्लीकेशन, उसके अंदर जा करके अगर आप इक्विलाइजर को अपने हिसाब से ट्यून करते हैं तो आप इसे भी बैलेंस साउंड क्वालिटी पे लेकर आ सकते हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी आपको प्रोवाइड करता है। और मुझे यहाँ पे CMF का ड्राइवर क्वालिटी थोड़ा सा बेटर लगा एज कंपेयर टू realme, लेकिन यहाँ पे यार realme भी जो है काफ़ी बेहतरीन काम करता है। तो यहाँ पे मैं एक कंक्लूजन देना चाहूँ, साउंड क्वालिटी के मामले में दोनों ही काफ़ी बढ़िया है। लेकिन अगर आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी के साथ बेस चाहिए तो आप यहाँ पे जा सकते हैं realme के बड्स वायरलेस 3 के साथ। लेकिन अगर आपको भर भर के बेस चाहिए और आप ज़्यादा कस्टमाइजेशन पे बिलीव नहीं करते हैं, आपको ज़्यादा कस्टमाइजेशन करना पसंद नहीं है, आप जो है एप्लीकेशन वगैरह ज़्यादा ओपन नहीं करते हैं, तो आपको यहाँ पे CMF के साथ जाना चाहिए। और अगर आपको बेस काफ़ी ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पे CMF के साथ जा सकते हैं, क्योंकि CMF में आपको भर भर के बेस दिया गया है। इसमें ना नॉर्मल सेटिंग्स में, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में यहाँ पे क्लैरिटी बहुत ही कम मिलती है। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि भाई realme में जो है आपको डिफ़ॉल्ट सेटिंग में ही सबसे अच्छी साउंड क्वालिटी मिल जाती है, इसमें कुछ छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन हाँ, CMF में डिफ़ॉल्ट मोड में यहाँ पे बेस ज़्यादा मिलता है, यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत छेड़छाड़ करना पड़ेगा एप्लीकेशन के अंदर जा करके, और उसके बाद यहाँ पे बैलेंस साउंड क्वालिटी निकल के आती है। लेकिन CMF neckband को बैलेंस साउंड क्वालिटी में लाने के लिए मैंने एक इक्विलाइजर यहाँ पे डिजाइन किया है, ये रहा वो इक्विलाइजर, इसको आप कॉपी कर लीजिए, तो इसको आप यहाँ पे बैलेंस मोड पे लेकर आ पाओगे इसके साउंड क्वालिटी को। लेकिन अगर एक क्लियर विनर निकालना चाहूँ साउंड क्वालिटी के मामले में, तो मैं अभी भी जो है realme को ही क्लियर विनर निकालना चाहूंगा, क्योंकि यार यहाँ पे बिना कुछ किए ही realme में सबसे बेस्ट साउंड क्वालिटी निकल के आता है। और अगर बात करें OnePlus की, तो यहाँ पे OnePlus को मैं उतना रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि OnePlus की साउंड क्वालिटी ही उतनी अच्छी नहीं है, बहुत ही बेस भरा हुआ है और इसको कस्टमाइज करने के बाद भी यहाँ पे जो है इसकी साउंड क्वालिटी इंप्रूव नहीं होती है। तो साउंड क्वालिटी के मामले में OnePlus को मैं उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। लेकिन जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है वो है यहाँ पे कॉल क्वालिटी। अब यहाँ पे तीनों ही नेक बैंड्स को टेस्ट कर लेते हैं घर के अंदर और घर के बाहर, जहां पे हम देखेंगे किसका माइक्रोफोन ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है, कौन ज्यादा अच्छा आपको कॉल क्वालिटी प्रोवाइड करता है।
तो अभी भी जो आवाज सुना है वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है realme के बड्स वायरलेस 3 से। यहाँ पे आप देख सकते हैं फैन चालू है फुल स्पीड पे और मैं फैन के नीचे ही खड़ा हूँ। यहाँ पे जो है फैन अच्छे खासे स्पीड पे है, 5 स्पीड पे है और यहाँ पे जो है मेरी आवाज किस तरीके से आ रही है आप सुन सकते हैं। वैसे यहाँ पे realme की माइक्रोफोन क्वालिटी काफी बेहतरीन है। अब यहाँ पे जल्दी से इसे कंपेयर कर लेते हैं दूसरे नेक बैंड के साथ। और अभी अभी जो आवाज सुने यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है CMF के neckband pro से। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इन्हें पहना हुआ है और मैंने ANC on रखा हुआ है, तो आप यहाँ पे सुन करके डिसाइड कर सकते हैं कि फैन की आवाज कितनी आ रही है। मैं फैन के डायरेक्ट नीचे ही खड़ा हूँ तो यहाँ पे फैन भी फुल स्पीड पे है। आप यहाँ पे सुन करके डिसाइड कीजिए, मुझे बताइए किस तरीके का यहाँ पे जो है आपको ऑडियो क्वालिटी मिल रहा है।
क्या ये बेहतर है realme से या फिर इसका जो है realme का ज़्यादा बेहतर निकल के आता है? मुझे तो अभी भी लग रहा है कि realme का माइक्रोफोन थोड़ा सा बेटर है एज कंपेयर टू CMF। लेकिन हाँ, नीचे कंपैरिजन आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है सुन सकते हैं किसका ज़्यादा बेटर है और नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके बता सकते हैं। और अभी अभी जो आवाज सुने हुए यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है Oneplus के bullet Z2 ANC neckband के साथ। देख सकते हैं मैंने पहना हुआ है Oneplus Bullet Z2 ANC। वही भाई हम यहाँ पे सेम जगह पे खड़े होके फैन के नीचे, फैन फुल स्पीड में है, वही टेस्टिंग कर रहे हैं। इसकी माइक्रोफोन क्वालिटी कैसी है, क्या ये बेटर है CMF से या फिर CMF का इससे बेटर है, तो आप यहाँ पे जो है मुझे बता सकते हैं। बाकी यार ये था यहाँ पे एक इंडोर कॉलिंग टेस्ट, घर के अंदर का कॉलिंग टेस्ट। अब यहाँ पे चलते हैं घर के बाहर और इसी तरीके से जो है तीनों ही नेकबैंड को टेस्ट करेंगे।
तो ये है calling test Realme Buds Wireless 3 का। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक है। मेरी आवाज़ किस तरीके से आ रही है आप यहाँ पर सुन करके डिसाइड कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे जो है मैंने ANC ऑन रखा है इसमें, तो नॉइस कैंसिलेशन किस तरीके से हो रही है, मेरी आवाज़ कितनी क्लियर आ रही है। ये था एक calling test Realme Buds Wireless 3 का। सुनकर डिसाइड कीजिए किसका माइक्रोफोन ज़्यादा बेहतर है। तो अभी जो आवाज़ है वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है CMF के नेकबैंड से। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे पहना हुआ है। देख सकते हैं बैकग्राउंड में कितना ज़्यादा ट्रैफिक है और यहाँ पे आप सुन करके डिसाइड कर सकते हैं कि मेरी आवाज़ किस तरीके से आ रही है। तो यह है एक calling test CMF neckband pro का आउटडोर में। देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, बहुत ज़्यादा शोर शराबा है। किस तरीके से इसकी आवाज़ आ रही है आप सुन करके डिसाइड कर सकते हैं। और ये है कॉलिंग टेस्ट Oneplus के बुलेट Z2 ANC का और यहाँ पे मैंने ANC ऑन भी रखा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं बैकग्राउंड में कितना ज़्यादा ट्रैफिक है, मेरी आवाज़ किस तरीके से आ रही है आप सुन करके डिसाइड कर सकते हैं। तो ये था एक कॉलिंग टेस्ट Oneplus के बुलेट Z2 का। बैकग्राउंड में काफी ज़्यादा ट्रैफिक और काफी ज़्यादा शोर शराबा है, मेरी आवाज़ आप सुन करके डिसाइड कर सकते हैं।
लेकिन ओवरऑल अगर मैं एक विनर निकालना चाहूँ तो यहाँ पे काफ़ी टफ कंपटीशन निकल के आता है realme और CMF neckband Pro के बीच में, क्योंकि यार यहाँ पे बेस्ट गेमिंग निकल के आता है realme के साथ, बेस्ट बैटरी बैकअप निकल के आता है realme के साथ और बेस्ट फास्ट चार्जिंग निकल के आता है realme के साथ। लेकिन वहीं पे जो है CMF अपने यूनिक फीचर्स के साथ आता है। CMF आता है यहाँ पे एक अच्छा इकोसिस्टम के साथ, अगर आपके पास एक नथिंग फ़ोन है। लेकिन और यहाँ पे ना ये जो स्मार्ट डायल दिया है ये बहुत ही यूनिक चीज़ है, ये देख सकते हैं। इसको आप इस तरीके से रोटेट करके काफ़ी कुछ चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन वहीं पे realme में आपको ये बटन्स ढूंढने पड़ेंगे, ये बटन्स को क्लिक करने पड़ेंगे, तो ये थोड़ी सी चीज़ रहती है। लेकिन ओवरऑल यहाँ पे ये कंपैरिजन का विनर मैं अभी भी निकालना चाहूँगा realme के बड्स वायरलेस 3 को, क्योंकि ये जो है ज़्यादातर बेसिक और अच्छी चीज़ों में जो मेन चीज़ें होती है ना, उन चीज़ों में अभी भी ये बेस्ट निकल के आता है। जैसे कि यहाँ पे साउंड क्वालिटी अभी भी बेस्ट है, बिना कोई छेड़छाड़ किए यहाँ पे इसकी साउंड क्वालिटी बेस्ट निकल के आती है, बैटरी बैकअप भी इसकी बेस्ट निकल के आती है और साथ ही में इसकी चार्जिंग भी बेस्ट निकल के आती है। तो यहाँ पे बेसिक चीज़ों में ये सबसे बेस्ट निकल के आ जाता है। तो यहाँ पे ऑल ओवर एक विनर निकालना चाहूँगा मैं यहाँ पे Realme Buds Wireless 3 को।
जो कि इस कंपैरिजन का क्लियर विनर निकल के आ जाता है, जो कि एक ऑलराउंडर नेकबैंड है। लेकिन अगर आपको सबसे बेस्ट एएनसी वाला नेकबैंड चाहिए और थोड़ा सा कम बैटरी बैकअप आपको चल जाएगा तो यहाँ पे CMF neckband pro के साथ आप जा सकते हैं। और अगर आपके पास जो है नथिंग Phone है, अगर आपको यूनिक फीचर्स चाहिए तो आप यहाँ पे नथिंग का ये neckband pro CMF neckband pro try कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे बात करें यार अगर Oneplus की, तो इस वाले नेकबैंड को मैं अभी जो है इग्नोर करना चाहूँगा क्योंकि इसकी जो कनेक्टिविटी है वो उतनी अच्छी नहीं है। साथ में गेमिंग के लिए भी ये बना हुआ नहीं है क्योंकि यार यहाँ पे ना इसमें बहुत ही सारे एक्सक्लूसिव फीचर्स देखने को मिलते हैं। क्या होता है कि यार यहाँ पे अगर आपके पास एक Oneplus का स्मार्टफोन है तभी आपको वो सारे एक्सक्लूसिव फीचर्स देखने को मिलेंगे, वरना आपको वो एक्सक्लूसिव फीचर्स नहीं मिलेंगे। तो यार ये चीज़ें थोड़ी सी ख़राब लगती है इसके बारे में, और इसका ANC भी उतना कुछ खास नहीं है और साउंड क्वालिटी भी इसकी थोड़ी सी यहाँ पे जो है हल्की सी निकल के आती है। तो यहाँ पे Oneplus का जो बुलेट Z2 है ये बुरी तरीके से हार जाता है इस कंपैरिजन के अंदर। बाकी ओवरऑल इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो नीचे लाइक बटन दबा दीजिए और यहाँ पे तीनों ही नेक बैंड्स का Buying link नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाके आप खरीद सकते हैं। बाकी ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।